गिरड़ मोगांव पंचायत में आने वाले रासा गांव में गांव के पास नाले के पास शौच करने गए एक युवक पर जंगली जानवरों ने ताबड़तोड़ हमला कर उसे गंभीर रूप से घायल कर दिया। घायल का इलाज सेवाग्राम अस्पताल में चल रहा है।
प्राप्त जानकारी के अनुसार शनिवार सुबह करीब 9 बजे रासा के निवासी विकास नौताम उम्र सैंतीस वर्ष गांव से सटे शमशान भूमि के पास नाले के पास शौच करने गए थे। इसी दौरान अचानक नाले के पास से आए एक जंगली जानवरों ने उन पर हमला कर दिया और उन्हें करीब तीन फीट दूर फेंक दिया। इस हमले से विकास किसी प्रकार अपनी जान बचाकर भाग निकला और जब वह घर आया तो गांव के गजानन नैताम व गजानन कुमरे ने उसे तत्काल इलाज के लिए प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र गिरड़ में भर्ती कराया। इस वक्त चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर मिलिंद गुजर ने प्राथमिक उपचार किया। घटना की जानकारी मिलने पर मोहगांव ग्राम पंचायत के सरपंच विलास नवघरे, राकेश बोबड़े अस्पताल गए और घायल विकास नैताम को अस्पताल की एम्बुलेंस में आगे के इलाज के लिए सेवाग्राम अस्पताल में भर्ती कराया। मंगरूड़ के श्रेय सहायक गोपाल येटर ने वन रक्षक को घटना की जानकारी दी। मोहगांव ग्राम पंचायत के सरपंच विलास नवघरे ने संबंधित विभाग से घायल विकास नेताम के इलाज के लिए तत्काल आर्थिक सहायता प्रदान करने का अनुरोध किया है। साथ ही सरपंच विलास नवघरे ने मोहगांव ग्राम पंचायत अंतर्गत जंगल के पास खेती कर रहे मोहगांव, वनरचुआ, तावी, रासा, केसलापार के किसानों से इस जंगली हमले से सावधान रहने की अपील की है। INBCN news के लिए हिंगनघाट से रवि यनोरकर की रिपोर्ट।